वूद मॉर्णिंग स्टुडेंट्स, NRP ओनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है आज हम ओनलाइन क्लासेज के अंदर ग्रामर के बारे में जानगारी लेंगे ग्रामर के जो टॉपिक है उनके बारे में बड़ेंगे तो सबसे पहले लेक्चर वन के अंदर हम जो आज स्टार्ट कर रहे हैं ओलाइन क्लासेज उसके अंदर हम स्टार्ट जो हमारा पस्ट लेक्चर होगा पस्ट जो टोपिक होगा वो टेंस से संबंदित होगा टेंस के बारे में होगा जो topic होगा हमारा first lecture topic जो है वो tense के बारे में होगा देखें बच्चों tense के बारे में ये हमारा first lecture है लेकिन ये आपकी जो online classes है उसके अंदर आपको सबसे पहले जो main काम है वो एक copy और बनानी है जिसके अंदर आप important points नोट कर शको साथ के साथ last में कुछ है homework नोट कर शको जिसको आप regular ठेक class में ठेक next lecture में उसको समझेंगे उसको check करेंगे online ठेक है तो इस वज़े से आपको एक homework की copy भी बनानी है एक copy आप साथ लेके वेटे copy और एक pen तो main main point आप पे note करते रही है और समझते रही है तो आज हमारा जो first lecture है किस से संबंदित होगा tense के बारे में होगा तो अपने अब स्टार्ट करेंगे tense के बारे में हमारा ये first lecture है tense के बारे में तो सबसे पहले देखो tense क्या होता है tense को हिंदी में क्या कहते है काल tense को हम काल कहते है काल काल का मतलब हिंदी में समय भी होता है समय यानि tense का समंद्य समय से होता है यानि समय के बारे में जानकारी प्राप्त करना tense का मतलब ठेक है काल यानि समय अब समय कितने परकार का होता है तेन परकार का वर्थमान काल भूद काल और बहुत से काल इंगलिस के अंदर वो ही तेन टेंस होते हैं परजेंट, पास्ट और फ्यूजर तो टेंस को हम तेन भागों में डिवाइड कर रहे हैं ये तीन परकार के टेंस होते हैं, सबसे पहले परजेंटेंस होते हैं, नमबर वन परजेंटेंस, वर्दमानकार परजेंटेंस, Number two, past tense Past tense Booth Karl Number third, future Future tense Dekhi students, teen tense hote hai Present tense, past tense, future tense There are three kinds of tenses There are three kinds of tenses Present, past and future Then Present tense has four parts Present tense Present tense Present tense Future tense Future tense कौnse होते हैं उनके बारे में जानकाली प्राप्ट करेंगे देखिए सबसे पहले जो परजें टान्स होता है नंबर वन मैं रिपीट कर रहे हूँ परजें टान्स उसके चार पार्ट मैं बता रहे हूँ simple presentance simple presentance जिसे अपन present indefinite के नाम से भी जानते हैं number two present continuous present continuous present continuous को हम present progressive के नाम से भी जानते हैं present progressive number third present perfectance number four present perfect continuous यह चार परकार presentance के होते हैं symbol presentance जिसको हम present indefinite के नाम से भी जानते हैं present continuous present perfect present perfect तो हम एसे पास्टेंस के बारे में next classes में पढ़ेंगे future के बारे में भी पढ़ेंगे ऐसे हम one by one एक इक चीज़ को तेके अच्छी तरीके से क्लास के अंदर यहां पर समझने की कोशिश करेंगे आपको सबको ये online classes अच्छी तरह से समझ में आएगे यदि आप इसको seriously सुनें देखेंगे seriously देखेंगे और जो हम class जैसे ही खतम होगी lecture first खतम होगा तो उसके end में कुछ home work के लिए कुछ sentence देंगे जिनको आप पने classes में next classes में solve करके लाएंगे इसलिए आप सभी ठीक है इन चीजों को धंग से पढ़ने की कोशिश करें तो आज हम सबसे पहले जो मारा पश्ले lecture है simple presentance का उसी इक पर रहेगा कि simple presentance के sentence कैसे बनाए जाते हैं simple presentance के जो वाक्या हम सिखेंगे वो यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले देखे simple presentance को भी मैंने समझाया था कि चार पार्ट होते हैं नमबर एक परजेंट सिंपल है जिसकों भी परजेंट इंडेफिनेंट के नाम से भी जानते हैं इंडेफिनेंट का मलब होता है एनिस्सित जैसे कुछ कारी हुआ वे जाता है अब कब गया पता नहीं वे खाता है अनिस्सित कब खाता है वे खेलता है अननिस्सित जैसे वे पढ़ता है अब कार्य तो हो रहा है पड़ता है वो पड़ता है और कब पड़ता है वो सुबह पड़ता है शाम को पड़ता है दोफेर को पड़ता है कब पड़ता है यह एनसी तो यह कहना लेकिन कार ये वर्दमान में हो रहा है कि वो पड़ता है रेगुलर हो रहा है ये वो पड़ता है तो ये वाक्य जो है वो सिंपल पर्टेंटेंज का है हिंदी के अंदर किर्या के अंत में ता है ती है ता हूं ते है ये सब्द आने चाहिए किर्या के अंत में क्या आने चाहिए ता हूं ती है ता है ये सब्द किर्या के अंत में जाहिए जैसे वे पढ़ता है, अब इसमें किर्या होगी पढ़ना, पढ़ता है, और subject हो गया वे, अब इसका जब इंगलिस बनाएंगे, तो ये subject है, he reads, अब क्या पढ़ता है, ये दिया नहीं, इसमें object नहीं दिया, ये subject वरब पर बन गया, कि he reads, वह एक किताब पढ़ता है, तो हम लिख सकते हैं, he reads a book, number two, दूसरा, जो sentence है, वे खेलते हैं, वे खेलते हैं, आप भी ऐसे sentence बना सकते हैं, जैसे subject हो गया, वे, यानि दे, प्ले, दे, प्ले, तो बच्चों, ये दोवा के मैंने simple sentence के example उदार्ण दे के समझा रहूं, वे पढ़ता है, वे पढ़ता है, तो किरिया के अंत में क्या है, ता है, तो हमें क्या ध्यान रखना चाहिए, कि किरिया के अंत में ता है, ती है, ता हूं, ते है आना चाहिए, क्या आना चाहिए, ता है, ती है, ता हूं, ते है, ये किरिया के अंत में आना चाहिए, जैसे ता है, ते हैं, ती है, ऐसे, उसके बाद में अपन इस ट्रेक्षर के अकोर्डिंग, उनका अरेजमेंट कर लेंगे, तो वाके easy way में आराम से हम बना सकते हैं इंग्लिस के इंदर, इंग्लिस कोई कठिन जीज नहीं है, उसको हम subject वर्ब यदि ध्यान से समझे पड़े और इस इस ट्रेक्षर को समझने की कोशिज करें, तो हम आराम से, ठीक है, आसानी से इंग्लिस ग्रामर सीख सकते हैं, जैसे हमें एक वाके और बना सकते हैं, राम विद्दाले जाता है, अब देखो, इसमें ता है आ गया, तो इसका अलब ये भी simple presentation का है, राम विद्दाले जाता है, राम गोज टू इसकुल, राम जएपूर जाता है, तो अपन इसकुल ही जागे जैपूर लिक लेंगे, राम गोज टू जो मार्केट, राम गोज टू अजमेर, राम गोज टू विलेज, ऐसे हम वाके arrangement करके इंग्लिस बनाते हैं, तो जो simple presentance है उसके भी four parts होते हैं चार प्रकार का होता है simple presentance भी affirmative, negative, interrogative और interrogative, negative सकरात्मक वाके, नकारात्मक वाके, पर्षन वाचक वाके, पर्षन वाचक नकारात्मक वाके जिसको हम affirmative, negative, interrogative, interrogative, negative के नाम से जानते हैं जिनके बारे में हम अभी step by step एके करके सभी वाके पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम जो simple presentance के जो ये मैंने affirmative वाके लिखें उनका में जो structure होता है बनाने का आसान तरीका वो लिखके समझाता हूँ जो affirmative वाके होते हैं affirmative sentence उनका जो ये pattern है सबसे पहले देखो हमें subject करता जो होता है कारी करने वाला subject उसके बारे में ध्यान रखना है subject के बाद में वरब का ध्यान रखना है वरब में अपन is, is, is add करेंगे फिर उसका बाद में object या other parts जो होता है उसका use कर लेंगे ये pattern है affirmative का तो देखो मैंने वरब first लिखिया है यानि वरब जो होती ही किरिया होती है तीन परकार की होती है first form, second form और third form तो जो first form जो use की जाती है वो simple presentance में use की जाती है अब first form के अंदर ही हम तीन सब्च उज़ करते हैं S, ES और IES किने सब्च उज़ करते हैं first form में S, ES और IES तो देख रहे होगे ये classes के अंदर कि first form के अंदर S, ES, IES लिखा हुआ है तो ये S, ES, IES का use के अवल singular subject के लिए के जाता है जो एक वच्चन करता है जैसे राम एक हरी सोवन, रोवन, गीता, सीता ये जब नाम है ये अभी naming word है तो इनमें सब ये singular subject है तो ऐसे जब बागे singular subject से बनते हैं तो उस word में ES, ES, IES का use कर लिए जाता है object जो होगा उसका use कर लेंगे other part कोई होता है एड़ब वी एल उसका use अपन कर सकते हैं तो सबसे पहले अपन affirmative का ये बागे देखते हैं राम एक किताब पढ़ता है तो देखो सबसे पहले तो हिंदी का ध्यान रखना है ताहे आना चाहिए क्या आना चाहिए ताहे ये सबसे important बात है पैचान करने की हिंदी के वाकिव में ये ताहे ती है ये मैंने उपर लिखा है ताहूं ते है ये सबस अपन को notice करना है राम एक किताब पढ़ता है अब इसमें किरिया कौन से हो रही है पढ़ना object है क्या पढ़ता है कि book पढ़ता हो और subject है यहाँ पर राम अब राम एक वचन है ये बहुचन है राम यहाँ पर एक वचन है क्योंकि ये singular अकेला है तो यहाँ पर नाम है तो ये राम subject हो गया राम पढ़ना किरिया हो रही है तो यहाँ पर नमबर टूपर subject के बाद में वरब लिखी हुई है तो यहाँ पर rate तो यहाँ पर हो जाएगा rates क्योंकि राम singular है तो ऐस लगा दिया राम रेड़ एबुक ये वाक्य बन चुका राम रेड़ एबुक अब यदि अपन इसमें क्यों राम रेड एबुक ही लिखते हैं तो ये वाक्य हमारा grammatical गल्द है राम रेड एबुक लिखते हैं तो ये वाक्य हमारा गल्द है और ये वाक्य सही है अब सही और गल्द को केसे पैजानते हैं subject के according verb यूजे होनी चाहिए subject के according verb यूजे होनी चाहिए यदि subject के according verb यूजे नहीं होती है तो वाके grammatically ठेक है उसमें mistake माने जाती है error होता हूँ ठेक है इसलिए वो incorrect से intense मान लिया जाता है इसलिए अपनों को इस ट्रेक्शर को डंग से समझना चाहिए यदि इस ट्रेक्शर अपनों को डंग से समझ में आ रखा है बार बार इसका प्रेक्टिस करें, अभ्याज करें, इस ट्रेक्शर को याद रखे तो अपन आसाने से ये वाक्य बना सकते हैं जैसे मैंने एक एक्जाम्पल दिया, राम एक किताब पढ़ता है, अब राम देड्स एबुक, तो ये वाइक के बिल्कुल करेक्ट है, और ये इसी वाइक को केवल ऐसा लिख देता हूँ, राम देड्स एबुक के, तो ये गलत हो सकता है, क्योंकि इसके अंदर एस नहीं जान सकते हूं, तो राम एक किताब पढ़ता है, ऐसे दूसरा एक्जाम्पल लिखते हैं, हम किरकैट खेलते हैं, हम किर्केटे खेलते हैं देखो इसमें लास्ट में टे है आ रखा है क्या रखा है टे है हम किर्केटे खेलते हैं हम किर्केटे खेलते हैं सब्जेट हुआ इसमें वी वरब है इसमें प्ले वी प्ले किर्केट अब वी यहां पर उलट सब्जेक्ट है बहुत जह नहीं, we यानि हम as, यानि एक से ज्यादा यहाँ पर, तो यहाँ पर जब एक से ज्यादा subject होता है, तो प्रोडर subject होता है, उसमें क्यों पर फॉरम लगती है वरब की, best form जो होती है, वो पर फॉरम ही रहती है, यहाँ पर we play cricket, we play cricket, इस परकार से यह affirmative structure होता है, ठेक आया होगा समझे में तुम्हें, कि केवल एक structure को समझने से हम बहुत सारे वाक्ये सीख सकते हैं, तो हम एक किताब पढ़ता है, अब मैं दूसरा वाक्ये जैसे तुम्हारे को और बसाता हूँ, मोहन दोड़ता है, मोहन दोड़ता है, अब दोड़ना का हम दोड़ता है, रन, रन मिल्स क्या होता है, दोड़ना, जैसे अपने दोड़ते हैं, तो उसको रन बोलते हैं इसमें, तो मोहन रन्स, मोहन रन्स, एस क्यों लगा है मैंने, क्योंकि मोहन यहाँ पर singular है, यदि मोहन यहाँ पर singular है, तो मेरे को एस लगान से ओर सीख सकते हैं देखो सब्जेक्ट हैं दो परकार के होते हैं सिंगुलर सब्जेक्ट और पुलर सब्जेक्ट मैं इधर साइड में बता देता हूं सिंगुलर सब्जेक्ट अब singular subject में आ गया जैसे he आ गया, see आ गया, it आ गया, कोई name आ गया और एक होता है plural subject जैसे I आ गया, we, you, they, Ram and Mohan यह plural subject होते हैं तो singular subject के साथ तो singular वर भी उज़ होती है और plural subject के साथ है, plural वर भी जोटी है इस चीज़ को अपने रिरी डंग से समझेंगे तो कभी भी हमारे वाकी गल्ब नहीं बनेंगे singular subject के साथ singular वर और plural subject के साथ है plural वर भॉप singular subject के साथ singular वर और plural subject के साथ वर भॉप यह इस structure में विशेज द्यान रखना जही है इदि singular subject है तो singular verb लगा दू पुलर सब्जेक्ट है तो पुलर वर्ब लगा दू अब वरब singular बनाने के लिए अपने केवल S, E, S, I, S का प्रियों करते हैं वरब हमेशा जो पस्ट फॉर्म होती है वो हमेशा पुलर फॉर्म में रहती है अब उस पर्मानेंट पुलर फॉर्म में रहती है उसको अपने को singular बनाना है तो अपने को S, E, S, I, S का यूज़ कर लेते हैं आसानी से देख दे, जैसे अपनों को yes का प्रियोग करना है, सबसे पहले, तो जिन क्रियाओं के end में, double s, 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 ch, o, x, z आता है, the verb ending with double s, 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 ch, o, x, z, we use only yes, for example, go verb है, अब वो आ गया, तो अपने गोज कर लिया, pass verb है, double s आ गया, तो pass is हो गया, catch verb है, तो catch is कर लिया, as a, p, n, is का use, the verb ending with y and before consonant, जैसे k reverb है, मेरी वरब है, इन दोनों वरब में, last में y आ रखा है, और y से पहले consonant आना चाहिए, यह condition है, कि y से पहले consonant आना चाहिए, क्या आना चाहिए, y से पहले consonant, अब vowels को consonant है, तो में पहले पढ़ रखा होगा, vowels, a, e, i, o, e, u, उसके बाद में जितने भी बजते हैं, वो consonant होते हैं, तो यहाँ पर अपन को इस y को remove करना है, इसको अटाना है, और वरब बन जाएगी, carries, marries, s, i, s का यूज़ कर लेते हैं, और उसके बाद में जितने भी वरब बजते हैं, उन सब में अपन s का यूज़ कर लेते हैं, जैसे eat वरब है, अब eat में last में t r रख रहे हैं, अब t ने तो इसमें है, और ने यह y है last का, इसलिए अपने इसमें केवल eat लगा लेंगे, इसे read है, तो इसमें d r रख है last में, तो reads हो जाएगा, ऐसे हम singular subject के साथ, s, e, s, i, s का प्रियोग करते हैं, आया होगा समझ में, मैं एक बार और repeat कर देता हूँ, e, s, ac किरिया हैं, जिनके अंत में, double s, s, h, c, o, x, z हो, उसमें e, s का यूज के जाता है, ऐसी किरिया हैं, जिनके end में y हो और y से पहले consonant हो, उसके अंदर अपन is का यूज करते हैं, और अंत में जितने भी वरब बज़ जाती है, उन सब में अपन s का यूज कर लेते हैं, ऐसे एक pattern हो गया, अफर्मेटिव आकिये बनाने के लिए simple presentance के अंदर, तुम्हार को आया होगा समझ में इस सारी चीज़े, इस चीज को आपने अपनी copy के अंदर साथ के साथ important, जो तुम्हार को लगता है, उसको note भी साथ के साथ कर सकते हो, जो ये आज जो अपने online classes में पढ़ा है, वो तुम्हार को समझ में आया होगा, ऐसे अपन डेली ठेके एक-एक topic लेक्षर के रूप में पढ़ते रहेंगे, आज की जो class है, वो simple presentance के रूप में थी ये, अब मैं तुम्हार को, ठेके, जो आज मैंने भी पढ़ाया, उसका मैं थोड़ा homework note करवाता हूँ, जिसको आप ठेके, अभी CW की copy में note कर लेंगे, और उसको SW में करके लाएंगे, कल उसको हम class में check करेंगे, तो सबसे पहले देखिए, homework की रूप में आपको, मैं note करवा देता हूँ, उसको अच्छी तरह से आप बना के लाएंगे, जो अभी affirmative sentence पड़े थे, उनी के उपर आप ये वाक्य बनाएंगे, राम, एक, गाना गाता है, दूसरा वाके, सेता, खाना पकाती है, तीसरा वाके, हम विद्दा ले जाते हैं, नेक्स्ट, वे दोड़ते हैं, वह एक किताब लिखता है, ये पांच वाके, आप सभी, अपने होमबर की कोपी में नोट करेंगे, और इसको अच्छी तरह से इन वाक्यों को बनाएंगे, कल हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर इस होमबर को समझेंगे, उसके बाद में नेक्स्ट जो लेक्चर होगा, ठेक है, वह अपन शुरू करेंगे, इसका नेक्स्ट जो पार्ट है, उसको अब कल क्लास में शुरू कर देंगे, तो आज का ये लेक्चर समझ में आया होगा, ठेक है, धन्यवाद, ठेंक्यू.